छात्रों, जैसा कि आपको पता ही है, अब आपका त्रैमासिक परीक्षा का रसायन विज्ञान का पेपर होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप थर्टी क्वेश्चन ऐसे प्रोवाइड कराने वाला हूँ, जिन क्वेश्चंस को अगर आप याद कर लेते हो, समझ लेते हो, अच्छे तरीके से पढ़ लेते हो तो गाइज आप 80 परसेंट तक परीक्षाओं में अच्छे नंबर लेकर के आ सकते हो। सेलेक्टेड क्वेश्चन है, chemistry के टीचर के द्वारा निकाले हुए क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन को आपको छोड़ना नहीं है। और गाइज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। गाइस देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, डोपिंग क्या है, इसकी आपको डेफिनेशन याद करनी है। इसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन है हेनरी का नियम और इसके अनुप्रयोग आपको बताने हैं। Very very most important question है हेनरी का नियम, इसको हंड्रेड परसेंट याद कर लेना। तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पर अर्धपारगम्य झिल्ली क्या है एंड नॉर्मलता की परिभाषा लिखिए। सभी सेलेक्टेड क्वेश्चन है गाइस, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, बाद में पता लगा आपको पछतावा हो रहा है कि काश मैं इन क्वेश्चंस को याद कर लेता। चौथा क्वेश्चन आप देख सकते हो, विलयन के प्रकार तथा दोनों में अंतर लिखिए। परासरण दाब क्या है, विद्युत रासायनिक श्रेणी किसे कहते हैं। विलयन के प्रकार आपको पता ही होगा, दो प्रकार के विलयन होते हैं, आदर्श विलयन, अनादर्श विलयन, उन दोनों में अंतर आपको बताना पड़ेगा। उसके बाद परासरण दाब आपको अच्छे से याद कर लेना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर सात है, ठोस किसे कहते हैं, इनके प्रकार बताइए कितने प्रकार के होते हैं और उनके बारे में भी आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर आठवां है, संक्रमण तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको बताना है। गाइस एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, एक बार फिर से मैं आपसे रिमाइंडर दिला रहा हूं, याद दिला रहा हूं। एफ ब्लॉक के जो तत्व हैं उनको कितनी श्रेणी में बांटा गया है। लोहे तथा तांबे के दो दो अयस्कों के नाम आपको बताने हैं, अयस्क क्या है उनके नाम बताने हैं। उसके बाद आप देख सकते हो समन्वय संख्या क्या है, इसकी डेफिनेशन आपको बतानी है। इसके बाद फ्रेंड क्वेश्चन नंबर बारहवां है यहाँ पर, हेलोजन प्रबल ऑक्सीकारक क्यों होते हैं, हेलोजन होते हो प्रबल ऑक्सीकारक क्यों होते हैं, इसका आपको रीजन लिखना है। इसके बाद गाइस हम बढ़ेंगे तेरहवीं क्वेश्चन पर, औषधि किसे कहते हैं, ज्वरनाशी औषधि के बारे में आपको बताना है। चौदहवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, शुद्ध जल की मोललता ज्ञात कीजिए, शुद्ध जल की मोललता। पंद्रहवां क्वेश्चन है, औषधि हमारे लिए क्यों उपयोगी है, इसको आपको समझाना है। सभी सेलेक्टेड क्वेश्चन है गाइस, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, पेपर में जाने से पहले सबको याद कर लेना। लेंथेनाइड किसे कहते हैं, इसके बारे में आपको पढ़ना है। सत्रहवां क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, आणविकता से क्या अभिप्राय है, आणविकता किसे कहते हैं। एंड गाइस अठारहवां क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, राउल्ट का नियम बताइए और इसकी सीमाएं लिखिए। गाइस ये राउल्ट का नियम है, very very most important question है। राउल्ट के नियम के बारे में आपको जरूर पढ़ना है, हर साल फाइनल बोर्ड परीक्षाओं में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है आने की। साबुन तथा डिटर्जेंट में आपको अंतर लिखना है, कम से कम। Welcome to the Filo tutor app. यहाँ पर आप कैसे रजिस्टर करके सक्सेसफुल फिलो का ट्यूटर बन सकते हो। सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर से एनरोल करना है, उसके बाद बेसिक एकेडमिक डिटेल यहाँ पर भर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट फिलो ट्यूटर के साथ कॉल करना है। आफ्टर दैट गाइज आपको अपनी प्रोफाइल फोटो है वो अपडेट करनी है और अपनी आईडी प्रूफ का एक फ़ोटो लगा देना है।
उसके बाद आपको सेलेक्ट द टॉपिक्स, जो टॉपिक्स आप पढ़ाना चाहते हो उनको सेलेक्ट करना है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पर अपना एक इंट्रोडक्शन रिकॉर्ड करना है। उसके बाद आपको जो टॉपिक्स पढ़ाना चाहते हो उसका एक डेमो डालना है, एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। 48 आवर्स का टाइम लगेगा रिव्यू होने में। उसके बाद आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप एक सक्सेसफुल Filo ट्यूटर बन जाओगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कीजिए। चार पांच अंतर आप याद कर लेना जिससे आपका काम चल जाएगा। इसके बाद बीसवां क्वेश्चन है यहाँ पर साबुन बनाने की विधि आपको बतानी है, साबुन कैसे बनाया जाता है। इक्कीसवां क्वेश्चन देख सकते हो आप, ओजोन क्या है, ओ थ्री जो आपने पढ़ा हो तो, और इसकी आपको प्रॉपर्टी यानी गुण लिखनी है ओजोन की प्रॉपर्टी। इसके बाद देखिए यहाँ पर गाइस बाईसवां क्वेश्चन है, संक्रमण तत्व रंगीन यौगिक क्यों बनाते हैं। Very very most important question है गाइस, इसको हंड्रेड परसेंट आप याद कर लेना। तेईसवां क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, संक्रमण धातुएं आसानी से मिश्र धातुएं क्यों बना लेती हैं। ये भी very very most important question है गाइस। ये टॉप थर्टी क्वेश्चन है, सेलेक्टेड क्वेश्चन है। अगर आपने इन क्वेश्चंस को याद नहीं किया तो समझ लिया आपने कुछ नहीं किया, फिर तो आप एकदम बिल्कुल बुद्धू हो आप, अगर आप इन क्वेश्चंस को भी याद नहीं कर सकते हो गाइज। इसके बाद देखिए गाइज चौबीसवां यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, एस एन वन तथा एस एन टू अभिक्रियाओं को आपको समझाना है। ये अभिक्रियाएं भी very very most important question है, हर साल फाइनल बोर्ड परीक्षा में पूछी जाती हैं। उसके बाद गाइज पच्चीसवां क्वेश्चन आप देख सकते हो, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है। छब्बीसवां क्वेश्चन है यहाँ पर, अक्रिय गैसों की आयनन ऊर्जा सबसे ज्यादा होती है क्यों। Very very most important question है छब्बीसवां क्वेश्चन, इसको भी आपको जरूर याद करना है। जी हाँ गाइज। इसके बाद देखिए सत्ताईसवां क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, वो है अमोनिया के निर्माण की हेबर विधि आपको बतानी है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन आप देख सकते हो, पीपीएम क्या होते हैं। एंड लास्ट दो क्वेश्चन है गाइज, वह उनतीसवां और तीसवां। तो उनतीसवां क्वेश्चन इस तरीके से है, मोल प्रवाह को आपको समझाना है। और तीसवां क्वेश्चन इस तरीके से है, लेंथेनाइड क्या होते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने आपको टोटल तीस क्वेश्चन समझा दिए हैं। अगर आप इन तीस क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से याद कर लेते हो तो उम्मीद करता हूं chemistry में टॉप स्कोर आप कर सकते हो। इसके बाद गाइस हम एक वीडियो और लेकर के आएंगे जिसमें सारे ऑब्जेक्टिव एक एक नंबर के ओटी रहेंगे, उनके सॉल्यूशन के साथ मैं आपको वो प्रोवाइड कराऊंगा। अगर आप इनको डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, वहाँ से इन क्वेश्चंस को भी आप डाउनलोड कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।